Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। आज मैं विवेक मोहन से लिखी हुई राजा राममोहन राय पुस्तक में कुरीतियों का विरोध के बारे में आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। तुहफातुल मुवाहिदीन सही अर्थों में कट्टर धर्मपरायणता के विरुद्ध युद्ध का पहला ऐलान था। इस अभूतपूर्व पुस्तक में शब्द नहीं अंगारे भरे हुए थे, जिनकी तपिश रूढ़िवादी धर्मांध लोगों को तपा रही थी। अज्ञानता के वशीभूत भटके हुए लोग राममोहन को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझने लगे और समझते भी क्यों नहीं, जिस तरह सदियों से वे लोग अपनी आस्था का पोषण कर रहे थे। राममोहन ने उसे काफ़ी हद तक गलत सिद्ध कर दिया था। मूर्ति पूजा के बारे में उनका जो कहना था वह किसी धार्मिक व्यक्ति के गले के नीचे नहीं उतर रहा था। उनका कहना था कि यदि मूर्ति पूजा न भी की जाए तो भी ईश्वर प्रसन्न रह सकते हैं। मनुष्य को सिर्फ उच्च विचार और सादगी से रहना सीखना चाहिए। पत्नी को पति के साथ सती किए जाने पर उन्होंने इसे हत्या कहा। उन्होंने कहा इससे किसी प्रकार का पुण्य नहीं होता, बल्कि घोर पाप होता है, एक जघन्य पाप। स्त्री को भी पुरुष की तरह अधिकार मिलने चाहिए। स्त्री पुरुष की जननी है, उसका सम्मान किया जाना चाहिए, उसकी हत्या नहीं। उनके तर्कों में एक अकाट्य सच्चाई थी। उनके विरोधी उनका विरोध अवश्य करते थे, परंतु उनके तर्कों का किसी के पास कोई उत्तर नहीं होता था। राममोहन का दृष्टिकोण आईने की तरह साफ था। उनके विचारों में एक सादगी और एक सच्चाई थी। एक बार एक आदमी शंख बेचने के लिए लाया। उसने उस शंखा का मूल्य पाँच सौ रुपये मांगा। उसने कहा, आदमी को जो भी चाहिए यह शंख उसे दे सकता है, जो इसका मूल्य चुकाकर इसे प्राप्त करेगा उसको सभी प्रकार की समृद्धि प्राप्त होगी। राममोहन के मित्र काशीराम उस शंख बेचने वाले की बातों से काफ़ी प्रभावित हुए। संभवतः उनके जीवन में कोई अभाव रहा होगा, इसलिए उन्होंने उसे खरीदना चाहा। मामला पाँच सौ रुपये का था, इसलिए उन्होंने राममोहन से राय मांगी। राममोहन बड़ी देर से उस शंख बेचने वाले की वाक्पटुता देख रहे थे। अपने मित्र के प्रश्न पर वह ठहाका लगाकर हमसे और बोले, अगर यह शंख विश्व की सारी संपत्ति दे सकता है तो यह साक्षात लक्ष्मी का अवतार होना चाहिए। मेरी समझ में मैं यह नहीं आ रहा कि यह व्यक्ति जो हालत से मुझे समृद्धि नहीं लगा रहा, वह इस शंख से अपनी गरीबी दूर करने की बजाय इसे बेच क्यों रहा है।
अगर यह शंख इसे समृद्धि नहीं कर सका तो तुम्हें क्या करेगा? जैसे ही उस शंख बेचने वाले व्यक्ति ने राममोहन के मुख से सच्चाई सुनी, वह वहां से नौ दो ग्यारह हो गया और उनके चले जाने पर वे दोनों जोर से हंस पड़े। यह तो सिर्फ एक शंख बेचने वाले की कथा और राममोहन के मित्र द्वारा उस पर यकीन कर लेने की घटना थी, परंतु सच्चाई इससे भी अधिक हास्यास्पद और दयनीय थी। इसी तरह लोग नीम हकीम, झाँक फूंक करने वाले और चमत्कारी शक्तियों के चंगुल में फंसे हुए करा रहे थे। राममोहन उन सभी को अज्ञानता की नींद से जगा देना चाहते थे। अगले एपिसोड में राजा राममोहन राय के बारे में और कुछ अंशों को जानेंगे। धन्यवाद।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.
For more videos, please subscribe to this channel Positive Atheism and activate the bell icon.